गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम क्लास सेवन के मैथ्स का एक्सरसाइज फाइव ए से स्टार्ट करेंगे। <clears throat> तो क्वेश्चन नंबर वन में क्या कह रहा है, write the following in exponential form. <clears throat> यहाँ पे जो दिए गए हैं इन स्टेटमेंट का हमें क्या लिखना है, <clears throat> एक्सपोनेंशियल फॉर्म लिखना है। तो इससे पहले हमने एक्सपोनेंट्स और पावर्स के बारे में डिस्कस किया था, आज हम करेंगे इसका एक्सपोनेंशियल फॉर्म। तो यहाँ पे कह रहा है A part square of three, तो हमें क्या लिखना है, थ्री का स्क्वायर लिखना है। तो हमने बताया था आपको स्क्वायर का मतलब होता है इस तरह से, यानी कि पावर यानी कि टू, इसको हम कहते हैं यानी कि स्क्वायर। तो three raise to power two इसको हम कहते हैं स्क्वायर, यानी कि स्क्वायर ऑफ थ्री। इसके बाद बी पे आते हैं, तो बी में क्या पूछा उन्होंने, cube of fifty one. Cube का मतलब होता है किसी का यानी कि पावर अगर थ्री है तो उसको हम कहते हैं फिफ्टी, यानी कि उसको हम कहते हैं cube. Fifty one raise to the power three, तो फिफ्टी वन का क्यूब इस ये यानी कि मतलब हमारा क्यूब जो है यानी कि थ्री इस तरह से लिखते हैं। Cube of fifty one, fifty one का क्यूब। अब सी आते हैं हमारे पास five raise to the raise to the power eight, C five raise to the power eight. तो हम क्या लिखेंगे इसका, फाइव का जो पावर आएँगे वो आएगा हमारे पास एट इस तरह से। Raise to the power eight का मतलब यानी कि इसका पावर जो है क्या होना चाहिए, एट होना चाहिए। इसके बाद उन्होंने पूछा है डी पार्ट में प्रोडक्ट ऑफ टू, डी में दिया गया है आपको question product of two cube it and three square it. अब यहाँ पे क्या पूछा है, प्रोडक्ट ऑफ टू क्यूबिट, तो टू का यानी कि क्यूब होना चाहिए, और कहा है उन्होंने यानी कि प्रोडक्ट, प्रोडक्ट प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लाई एंड थ्री स्क्वायर इट, तो थ्री का क्या होना चाहिए, स्क्वायर होना चाहिए। तो ये हमारा बन जाता है ये दोनों। अब इनको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उन्होंने यानी कि सॉल्व के सॉल्यूशन या वैल्यू निकालने के लिए नहीं कहा गया है। तो बाकी जो है ई एफ पार्ट आप करेंगे। फिर हम आते हैं अब क्वेश्चन नंबर टू पे। तो क्वेश्चन नंबर टू में उन्होंने क्या पूछा है, find the value of the following, find the value of. अब हमें वैल्यू फाइंड करना है किसका, ए पार्ट उन्होंने दे रखा है three raise to the power four. अब हमें इसका वैल्यू निकालना है तो थ्री को फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, इंटू थ्री, थ्री को फोर टाइम्स हमने मल्टीप्लाई किया, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा twenty seven, twenty seven multiplied by three, तो कितना आते हैं हम दे, देखेंगे यहाँ पे ट्वेंटी वन, एटी वन। तो इन सभी को हमने मल्टीप्लाई किया तो आंसर आ गया हमारा एटी वन। तो ये रहा हमारा ए पार्ट। अब बी पार्ट उन्होंने क्या कहा है, एलेवन का स्क्वायर, एलेवन का स्क्वायर। तो एलेवन को टू टाइम्स मल्टीप्लाइड करना है, eleven multiplied by eleven is equal to one twenty one हमारा आंसर आएगा। इसी तरह से बाकी क्वेश्चंस भी करने हैं। जैसे आप यहाँ पे सी पार्ट दिया गया है उन्होंने, तो सी पार्ट में वैल्यू दिया गया है minus three raise to the power three. तो इसको कैसे करना है, माइनस थ्री को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाइड करना है, minus three into three minus three into minus three is equal to. अब यहाँ पे देखिए, अब इन तीनों को पहले आ, हमारे पास जो वैल्यूज है, साइन जो है, उनको मल्टीप्लाई करना है, minus minus plus, plus minus minus. जब हमने इसको माइनस को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किया तो फिर से क्या आएगा, माइनस में आएगा। थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो इसका जो वैल्यू आते हैं वो आते हैं माइनस ट्वेंटी सेवन आ जाते हैं। तो सिमिलरली बाकी जो पार्ट्स है वो आपको करनी है।
जैसे यहाँ पे दिया गया है उन्होंने minus seven raise to power three, seven का स्क्वायर, यहाँ पे four raise to power four, यानी कि ये सब आपको करना है। Minus five raise to power, minus four raise to power six, मतलब आपको क्वेश्चन नंबर वन के सभी क्वेश्चन पार्ट्स करने हैं और क्वेश्चन नंबर टू के ए से लेके आपको होमवर्क के लिए एच तक यानी कि आपको कंप्लीट करने हैं। फिर इसके बाद हम कल एक्सरसाइज, कल question number three, question number three यानी कि आप होमवर्क के लिए कर भी सकते हैं, इसमें ज़्यादा यानी कि प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आप क्या कर सकते हैं, fill in the boxes with appropriate answers. यहाँ पे हमें हमारे पास जो बॉक्सेस है उनको सही यानी कि आंसर्स में लिखने हैं। तो यहाँ पे उन्होंने क्या कहा, three raise to power four. तो ये आसान है, आप यानी कि कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे बेस, सबसे पहले हमें बेस फुल फिल करना है, तो बेस हमारा थ्री है, इससे पहले हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ा था, तो थ्री है हमारा बेस है। एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट या पावर हमारा फोर है, तो हम यहाँ पे फोर इस तरह से लिख सकते हैं। फिर इसके बाद एक्सपेंडेड फॉर्म का मतलब इस थ्री को हमें फोर टाइम्स मल्टीप्लाइड करना है, तो three into three into three into three, ये हो गया इसका एक्सपेंडेड फॉर्म। फिर इसका वैल्यू, वैल्यू इनको मल्टीप्लाई करनी करके इसका आंसर लिखना है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा twenty seven, twenty seven into three that is eighty one. तो ये आ जाते हैं इसका वैल्यू। तो इसी तरह से ये जो बॉक्सेस है आप फिल कर सकते हैं। तो बाकी बी सी डी तक आप यहाँ तक कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री तक आप यानी कि कंप्लीट करके करेंगे अपने स्कूल के कॉपी पे। तो कल से हम क्वेश्चन नंबर फोर से स्टार्ट करेंगे। Thank you, have nice.